केरल के वाइनाट की भी चर्चा कर लेते हैं जहां पर उपचुनाफ होने जा रहा है प्रियंका गांधी पहली बार चुनावी राजनीती में अपना डेब्यू कर रही है लेकिन यहां मुकाबला त्रिकोणिय होने जा रहा है पीज़पी ने प्रियंका गांधी के खिलाफ न नमांकर भरिंगी उसके पहले नव्या हरिदास ने कहा कि वाइनाट पर ये चुनाफ थोपा गया है क्योंकि राहुल ने वाइनाट की सीट छोड़कर राइबरेली की सीट चुनी है अगर प्रियंका गांधी सांसद बनती है तो हालात राहुल के सांसद रहने की तरह ही बने ने यकि तरहेंगी खेंगी जिए। मस्क्ता हुनाट ने स स्थाल कपल्सरी एलेक्षन इनाट बचल्स विण्या लगांधी धष्शन दुन लग्या है जा गीन आट पर ये भी राहुल गांधी तरहें पहलें वाइनाट ने लाह टूड़कर रहूल गांधी सीट वी अघु प्रकर बियानक वान कारस्थामॉ। तो नव्या हरगास, जिनको बीज़पी ने चुनावी मैदान में उतारा है, कोजी कोड कोपरेशन में दो बार पार्शत रह चुकी है, बीज़पी महिला मोर्चे की राज्य महा सच्छिव भी है, इंजिनरिंग कॉलिज से पढ़ाई कर चुकी है, वो यह कह रही है कि अगर प्रियंका गांदी यहां से सांसत बनती है, तो इस्तिती वैसी रहेगी, जिसे राहुल गांदी के सांसत बनने के बाद बाइनाड की रही थी, अब नव्यारिदास के मैदान में आ जाने से अफधेश जी कोई मुश्किल होगी कॉंग्रेस को या यह अभी भी केक वॉक की से रही है, सीट कॉंग्रेस के लिए. छेटर में खास कर जब हमने देखा के पिछले बार जूलाई में अगस्त में जिस ढंग से वहां, जून जूलाई में जिस ढंग से वहां इतना वरा तुफान आया, इतना वरा मतलब पहार से लेके धस के गिरने लगे और लोगों के मिर्थू हुई, आज उसमें पुनर नि सांसत के रूप में राहुल गांधी जी ने वहाँ वर्क नहीं किया है ये वहाँ कौमनिश सरकार का भी आरोप है वहाँ के सभी समाजिक संगठनों का आरोप है कि जिस तरह से यहाँ ध्यान दे कर क्योंकि यहाँ जो इकोलोजिकल डैमेजिंग है जो पडिवर्तन है उसकी द्रिष्टी से इसकी पूरी ओजना से इसका पुनर निर्मान होना चाहिए और इस समय जो लोग विस्थापित हुए हैं मारे गए हैं उनकी छतिर पूर्ती उनके जीवन का पुनर अस्थापन वो सब करना अवस्यक है वो यहाँ वहाँ एक बड़ा मुद्दा है लेकिन इन सब मुद्दे के बाद देश की समस्या यह है कि मुस्लिम बोट किसी मुद्दे पर ही समय नहीं जा रहा है भारत में मुस्लिम बोट एक मुद्दे पर जा रहा है तो जब यह परवीरती है इसके अंदर की मुद्दों पर भेट नहीं होती है अस्थानी आवशकता है है, सिक्चा है, स्वास्थ है, उनके आर्थिक विकास है, कानून और विवस्था है जब यह सब मुद्दे नहीं बन रहे हैं मुस्लिम छित्र में तो यह वहाँ फिर एक लड़ाई हो जाएगी और 98-10 लेकि 98-10 जैसे परकार से एक serious politician के रूप में दिखाई दे रही है आपने उनका पड़िचे दे दिया है, कि जिस ढंग से इसू पर बात कर रही है, serious बाते कर रही है, जो आरोब भी लगा रही है, वो serious है यह नहीं है कि वो baseless बाते करना और अनावस्यक जो है attack करना, तो इसका आर्थ है हुआ कि वहाँ अगर Congress ने भी ठीक से अपना, और प्रियंका गांधी ने केबल मोधी पर हमला करो, आरे सिर्फ पर हमला करोनों के बदा कर, issue best वहाँ करेंगी, तो वहाँ का एक चुनावी ब उद्दा उठा रही है, और यह का रही है कि उन्होंने जैसे नहीं देखा है, उसे प्रियंका बाढ़रा भी जीत के जाएंगी, नहीं देखेंगी, तो इस धंक से अगर उहाँ चुनाव परचार होता है, तो यह थोड़ा बेतर होगा, बाकी परिणाम को लेके बभिश्व दिया है, मुझे लग रहा है कोई अच्छा केंड़िट देना चाहिए था, सुमृतिरानी को बज़ा जाना चाहिए था वाइना रहूल प्रेंका गांदी की किलाव, तो मुझे लगता है कि एक लड़ाई में मज़ा आता, अब यह तरफा लड़ाई आराम से प्रेंका गां